तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं कि आप सभी अच्छे ही होंगे। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं gaurav rana और आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं आज के इस एक और नई video में आपके अपने YouTube channel technical GR पे। तो दोस्तों, यदि आप भी एक एंड्रॉयड स्मार्टफोन यूजर हैं, यानी कि आप भी android mobile चलाते हैं, और फ्रेंड्स देखिए आप जिस फ़ोन का भी यूज़ कर रहे हैं वो किसी भी कंपनी का है और आपको ये नहीं पता है फ्रेंड्स कि आपका जो फ़ोन है उसके अंदर यानी इंटरनल जो होता है कितना डेटा आप इंस्टॉल कर सकते हो, यानी कितना डेटा आप सेव कर सकते हो, यानी कि आपके फ़ोन का जो internal storage है वो कितने जीबी है, या फिर आप जो फ़ोन यूज़ कर रहे हैं उसकी जो RAM है वो कितने जीबी है, ये आपको नहीं पता है। और आप चेक करना चाहते हैं मेरे फ़ोन के अंदर कितने जीबी RAM है और मेरे फ़ोन के अंदर internal storage जो है कितने जीबी है।
के
तो फ्रेंड्स आप कैसे चेक करेंगे वही सब कुछ मैं आज की video में बताने वाला हूं। तो video को बिना स्किप के अंत तक देखना, जिससे कि आप अच्छे से समझ सकें और आप एंड्रॉयड स्मार्टफोन की RAM और internal storage को आसानी से चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर मोबाइल के होम स्क्रीन में तो मैं हूँ ही, और चलिए अब आपको बता देता हूँ कि आप किस तरीके से चेक करेंगे किसी भी android mobile के internal storage को और फिर उसके RAM को कैसे देखा जाता है। लेकिन दोस्तों प्लीज उससे पहले मैं चाहूँगा यदि आपने अभी तक video को लाइक नहीं किया है दोस्तों video को अभी से लाइक कर देना और साथ ही साथ chanel को subscribe जरूर कर लेना, जिससे कि आपको ऐसे ऐसे हेल्पफुल कंटेंट हमेशा मिलते रहें।
है।
तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पर ध्यान से देखना। देखिए सबसे पहले फ्रेंड्स आपको अपने फ़ोन की मेन सेटिंग का जो ऑप्शन होता है सेटिंग वाला, आपको उसको ओपन करना है। ठीक है फ्रेंड्स, जैसे आप सेटिंग का ऑप्शन ओपन करेंगे, देखिए मैंने यहाँ पर सेटिंग का ऑप्शन ओपन कर दिया। अब फ्रेंड्स मेरा जो फोन है ये एम आई का वाई वन mobile.
अब
जैसे ही मैंने यहाँ पर सेटिंग के ऑप्शन को ओपन किया फ्रेंड्स, आप सबसे ऊपर एक ऑप्शन देख पा रहे होगे, यहाँ पर लिखा हुआ है अबाउट फोन। ठीक है फ्रेंड्स, अब देखिए आपके पास यदि किसी अदर कंपनी का फ़ोन है, जैसे ये एम आई का है, आपके पास कोई और ब्रांड है, यानी कि ओप्पो, वीवो, रियलमी, रेडमी, मतलब कोई भी सैमसंग वगैरह, तो फ्रेंड्स ये नहीं होता कि सभी फ़ोन की सेटिंग में ऊपर ही अबाउट फ़ोन आ जाता है। फ्रेंड्स क्या होता है, किसी फ़ोन में सबसे नीचे की तरफ सेटिंग का ऑप्शन आपको अबाउट फ़ोन मिलेगा, किसी फ़ोन में किसी ऑप्शन के अंदर आपको अबाउट फ़ोन मिल जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, लेकिन इस एम आई वाई वन में सबसे ऊपर अबाउट फ़ोन लिखा हुआ है। तो सिंपली आपको करना चाहिए, यदि आपको अबाउट फ़ोन नज़र नहीं आ रहा है तो फ्रेंड्स देखिए आपको सबसे ऊपर एक सर्च का ऑप्शन मिल जाता है। जैसे आप सेटिंग ओपन करेंगे तो आपको सर्च के ऑप्शन में क्लिक करना है और सिंपली आपको यहाँ पर about phone, A B O U T, about P H O N E phone, आपको यहाँ पर अबाउट फ़ोन टाइप कर देना है। जैसे आप यहाँ पर फ्रेंड्स अबाउट फ़ोन टाइप करेंगे तो ऑटोमेटिक आपको ये वाला अबाउट फ़ोन का ऑप्शन शो हो जाएगा आपके android mobile के अंदर। जब आपको अबाउट फ़ोन का ऑप्शन मिल जाए तो आपको उस पर क्लिक कर देना है। ठीक है फ्रेंड्स, आपके फ़ोन में सर्च का ऑप्शन नहीं है सेटिंग के अंदर, क्योंकि फ्रेंड्स कुछ फ़ोन ऐसे हैं जिन फ़ोनों में फ़ोनों में सेटिंग वाले ऑप्शन के अंदर सर्च का ऑप्शन नहीं है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप आसानी से इन्हें ऊपर की तरफ स्क्रॉल करके देख सकते हैं। आपको यहाँ पर कहीं ना कहीं अबाउट फ़ोन लिखा मिल जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, या फिर किसी ऑप्शन के अंदर भी आपको अबाउट फ़ोन लिखा मिल सकता है।
सिंपली
फ्रेंड्स इसमें मेन बात यह है कि आपको अबाउट फ़ोन वाला ऑप्शन देख लेना है, फिर आपको अबाउट फ़ोन में क्लिक करना है। जैसे आपने इसमें क्लिक किया, अब देखिए आपको यहाँ पर अबाउट फ़ोन के अंदर सिस्टम अपडेट, फॉलोअर्स, यानी कि आपको डिवाइस नेम, मॉडल वगैरह, वर्जन वगैरह काफ़ी सारी चीज़ें मिल जाती हैं देखने के लिए। अब सिंपली आपको यहीं पर ऊपर की तरफ स्क्रॉल कर लेना है, या फिर आपको ऊपर की तरफ ही लिखा मिल सकता है। यहाँ पर लिखा मिलेगा फ्रेंड्स आपको एक तो आर ए एम RAM और आपको यहाँ पर लिखा मिलेगा internal storage. ठीक है फ्रेंड्स, internal storage मतलब कि आपके फ़ोन में कितना जीबी डेटा जो है वो सेव हो सकता है विदाउट एक्स्ट्रा मेमोरी कार्ड, ठीक है फ्रेंड्स। यानी कि आपके फ़ोन के अंदर इतना मेमोरी होता है कि आप कितने जीबी डेटा, ऑडियो, video या फिर म्यूजिक वगैरह अपने फ़ोन के अंदर सेव कर सकते हैं।
यानी कि आप।
तो फ्रेंड्स सबसे पहले तो आप यहाँ पर अपनी RAM देख सकते हैं। फ्रेंड्स RAM जो होती है आपके फ़ोन की स्पीड बढ़ाने के लिए होती है। तो आप यहाँ पर RAM देख सकते हैं। RAM के आगे जो भी लिखा होगा, जैसे मेरे में यहाँ पर लिखा हुआ है फ्रेंड्स देखिए three point double zero G B, यानी कि मेरे इस फ़ोन के अंदर तीन जी बी RAM है, ठीक है फ्रेंड्स। तो आपके फ़ोन के अंदर जो भी यहाँ पर RAM के आगे लिखा हुआ हो इतनी ही जी बी आपके फ़ोन में RAM होगी, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद आपको यहाँ पर लिखा मिल जाएगा इंटरनल स्टोरेज। अब देखिए यहाँ पर टोटल इंटरनल स्टोरेज लिखा हुआ है मेरा बत्तीस पॉइंट जीरो जीरो जी बी, यानी कि मेरे फ़ोन का जो इंटरनल स्टोरेज है वो बत्तीस जी बी है, यानी कि मैं अपने इस फ़ोन में बिना कोई अदर मेमोरी कार्ड लगाए बत्तीस जी बी तक के ऑडियो, वीडियो, म्यूजिक वगैरह इतना सारा डेटा सेव कर सकता हूँ, ठीक है फ्रेंड्स। और यहाँ पर देखिए फिर लिखा मिलेगा आपको टोटल से ऊपर अवेलेबल। अवेलेबल का मतलब यह है फ्रेंड्स, जैसे मान लीजिए यहाँ पर लिखा हुआ है seven point two seven G B, यानी कि अभी मेरे में सात जी बी और दो सौ सत्तर के आसपास कुछ एम बी और खाली हैं, यानी कि एम पी टी बचा हुआ है डेटा। इसमें मैं अभी सात जी बी से ज़्यादा और भी कुछ भी डेटा सेव कर सकता हूँ। अवेलेबल का मतलब ये होता है कि बत्तीस जी बी में से सात जी बी और बचा हुआ है, बाकी का मैंने स्टोरेज फुल कर रखा है, यानी तो डेटा मैंने सेव कर रखा है और सात जी बी में भी और कर सकता हूँ। तो फ्रेंड्स इसी तरीके से आप टोटल अपने फ़ोन का इंटरनल स्टोरेज चेक कर सकते हैं और अपने फ़ोन की RAM चेक कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों अब आप अच्छे से समझ गए होंगे। मिलते हैं फिर से नेक्स्ट video में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जय हिंद।